इस छोटे से प्यारे से केक को और भी खूबसूरत बना रहा है ये sugar candy lollipop, जिसकी रेसिपी आपके साथ मैं शेयर करूँगी। और ये मेरा फेवरेट ट्रफलाइट गनाश। इन सबको देखने से पहले आइए देखिए मैं कैसे शूटिंग करती हूँ। बहुत ज़्यादा गर्मी होने के कारण मैं अभी रूम में ही शूटिंग कर रही हूँ अपनी वीडियो की। मैक्रोन्स, टॉपर और sugar candy lollipop सारा कुछ तैयार करके रखा है। तो चलिए सबसे पहले मैक्रोन्स बना लेते हैं। कैसे बनाया है वो जानने के लिए पूरी वीडियो को देखिएगा। यहाँ पे मैंने होममेड फॉन्डेंट का यूज़ किया है और वाइट फॉन्डेंट ही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इसे गोल्डन कलर देना है। तो ये मैंने नोज़ल से, बड़े साइज़ वाले नोज़ल से ही मैंने कट किया है क्योंकि छोटा केक है तो मैक्रोन भी उस पर छोटा ही जाएगा। और कट करने के बाद इस पर मैं इस तरीके से थोड़ा सा ऊबड़ खाबड़ टाइप का निशान दे रही हूँ ताकि ये देखने में मैक्रोन ही लगे। मार्केट से मैक्रोन भी लगा सकते हैं, कस्टमर की डिमांड होने पे मैक्रोन बाहर से भी लगा सकते हैं, लेकिन अक्सर फॉन्डेंट का बनाना हम लोग के लिए आसान होता है मार्केट से लाने से ज़्यादा, और कॉस्टली भी मार्केट वाला पड़ता है। तो यहाँ पे मैं फॉन्डेंट का ही तैयार कर ले रही हूँ मैक्रोन्स। इस तरीके से देने के बाद देखिए ये हमारा तैयार हो चुका है। मैंने सारे में इस तरीके से कर लिया है और उसके बाद बीच में लगाने के लिए मैंने अलग से नोज़ल से काट लिया है और दो के बीच में इस तरीके से सिंपल तरीके से रखना है, पानी लगाना है और हल्के हाथों से प्रेस करके इसे साइड में कर रख देना है। और इसी तरीके से सारा मैक्रोन्स मैं तैयार कर लूँगी। मैक्रोन्स तैयार करने के बाद मैं इसे गोल्डन डस्ट से अच्छी तरीके से इवोपेरेक्स मिक्स करके और कवर कर लूँगी, गोल्डन कलर का बना लूँगी इसे। ये टॉपर मैं एक दिन पहले बना कर रखती हूँ ताकि ये अच्छी तरीके से हार्ड हो जाए। और यहाँ पे मैं सामने केक के सामने लगाने के लिए हैप्पी फादर्स डे टॉपर तैयार कर रही हूँ, जिसको मैं ब्रश से हल्के ग्रीन कलर से कलर कर रही हूँ। आप देख सकते हैं साइड में ये केक के सामने लगेगा, इसलिए मैं इसे केक टिन पे रखकर ड्राई करूँगी ताकि केक के ऊपर इसी तरीके से ये चिपक जाए। अब मैक्रोन्स को मैं कलर कर रही हूँ। मैंने यहाँ गोल्डन डस्ट में इवोपेरेक्स मिक्स किया है और उसके बाद ब्रश की सहायता से मैं सारे मैक्रोन्स को कवर कर लूँगी जो मैक्रोन्स मैंने बना कर रखे हैं। और ये कल तक ड्राई हो जाएगा और ये केक पे कल लगेगा। तो आज मैं पूरा फॉन्डेंट का काम कर लूँगी और कल मैं सारी आइसिंग करूँगी, सारा डेकोरेशन कल मैं करूँगी।
ये हमारे सारे मैक्रोन्स भी रेडी हो गए। यहाँ पे मैंने कैस्टर शुगर लिया है 150 ग्राम और साथ ही मैं ले रही हूँ 95 ml वाटर। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे और इसे चलाते हुए बॉयल आने देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 60 ग्राम ग्लूकोज सिरप। ग्लूकोज सिरप डालने के बाद इसे चलाते हुए और बॉयल करेंगे। आप कैस्टर शुगर से घर में sugar candy lollipop आसानी से बना सकते हैं। यहाँ पे मैं ब्रश की सहायता से लगा रही हूँ रिफाइंड ऑयल, जो कि ट्रांसपेरेंट होना चाहिए और इस तरीके से लगा देने से साइड में शुगर का क्रिस्टल नहीं जमेगा और ये आसानी से आप देखेंगे कि इस तरीके से आप चलाते रहिए। नहीं अगर लगाएंगे तो साइड में शुगर क्रिस्टल अच्छी तरीके से जम जाएंगे। यहाँ पे मैं टेम्परेचर इसका ले रही हूँ कि ये कितना गर्म है, क्योंकि मुझे इसे लाना है 180 डिग्री तक। तो इसमें मैंने थर्मामीटर डाल रखा है और 133 तो आ चुका है और इसे चलाते हुए रहना है। ज़्यादा हीट हो गया है और यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा कलर भी डार्क हो गया है। अगर आप शुगर का यूज़ करेंगे तो इस तरीके से थोड़ा डार्क हो जाएगा, लेकिन आप कोई भी चिंता ना करें क्योंकि इसमें जब आप कलर डालेंगे तो वो उसी कलर का हो जाएगा, इसलिए आप इसको आसानी से बना सकते हैं। टेम्परेचर का ख्याल रखना होगा। मैंने इसे 180 डिग्री तक गैस की फ्लेम से नीचे रख दिया था और इसे लगातार चलाती रही, लगातार चलाती रही। इसे थोड़ा ठंडा होने दिया है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है, बस थोड़ा सा ठंडा होने देना है और चलाते हुए ये अपने आप थोड़ा ठंडा हो जाएगा। उसके बाद आपको इसे किसी स्पून की सहायता से इस तरीके के सिलिकॉन मैट पे डालना है। अगर आपको लग रहा है कि ये फिर से जमने लगा पैन में ही, तो आप इसे लो फ्लेम पे गैस पे रखें और एक मिनट तक रखने के बाद फिर से ये इसी टेक्सचर में आ जाएगा और आप आसानी से चम्मच की सहायता से उठाकर इसे सिलिकॉन मैट पे डाल सकती हैं। यहाँ पे मैं बनाती भी जा रही हूँ, lollipop स्टिक भी लगा रही हूँ और उसके ऊपर स्प्रिंकल भी डाल रही हूँ। आपको एक बार ये नहीं सोचना है कि पूरा इस सिरप को डाल लें और उसके बाद आप स्टिक लगाएंगे और उसके बाद आप स्प्रिंकल रखेंगे। इस काम को आपको बहुत ही जल्दीबाजी में करना है, जल्दी जल्दी में करना है, लेकिन ये बहुत डेंजरस काम है, आपको सावधानी के साथ इसे करना है। जब ये काम आप कर रहे हो तो आसपास बिल्कुल भी बच्चों को ना रखें, क्योंकि बच्चों की आदत होती है मम्मी ज़रा देख लूँ, मम्मी ज़रा खा लूँ, लेकिन ये बहुत गर्म होता है तो बच्चों को लग सकता है, इसलिए आप इस काम को अकेले में सावधानी से ही करें।
इस तरीके से मैंने एक एक करके डाला है सिरप और उसके ऊपर मैंने lollipop स्टिक भी लगाया है, साथ ही स्प्रिंकल भी डालती गई। तीन चार तीन चार करके मैं पूरा इस तरीके से बनाती गई और ये रहा मेरा पूरा candy तैयार हो चुका है। मुश्किल से ये 10 मिनट के अंदर मेरा candy तैयार हो चुका है। बॉयल करने के बाद आपको 10 मिनट में ये पूरी तरीके से ठंडा भी हो जाएगा और इस तरीके से आप उठाकर इसे हटा भी सकती हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ कि किस तरीके से मैं शूटिंग करने वाली हूँ। नेक्स्ट डे मैक्रोन्स भी ड्राई हो चुके थे और sugar candy lollipop भी बन चुका था, वो भी अच्छी तरीके से मैंने सेट कर दिया था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने सारा स्पंज भी तैयार करके रखा है, गनाश भी हमारा रेडी है। बस इसको अब डेकोरेट करना है। पहले सबसे पहले मैं क्रम कोट करूँगी और यहाँ पे मैंने दो मोल्ड का यूज़ किया था बेक करने के लिए, क्योंकि मुझे चार लेयर में कट करना है केक के स्पंज को। ये रहा ट्रोपोलाइट के ट्रफलाइट से बना हुआ गनाश। इसे मैं 24 घंटे पहले बनाती हूँ। अगर इस गनाश की रेसिपी आप अभी तक नहीं देख पाए हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये काफ़ी अच्छा गनाश बनता है और काफ़ी लंबे समय तक आप इसे रख सकते हैं। और ट्रोपोलाइट के ट्रफलाइट को आप जब मन करे आप उसे ओपन कर सकते हैं और उसमें से जितना आपको ट्रफलाइट निकालना हो, गनाश तैयार करना हो, उतना निकाल कर आप फिर से उसे फ्रीज़र में रख सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा है। जो लोग थोड़ा-थोड़ा अमूल फ्रेश क्रीम से गनाश तैयार करते हैं उनके लिए, क्योंकि आप थोड़ा-सा अमूल फ्रेश क्रीम यूज़ करते हैं और वो चार पाँच दिन के अंदर में वो ख़राब हो जाता है, लेकिन ट्रफलाइट वो पूरा साल भर आप रख सकते हैं, वो बारह महीने तक ख़राब नहीं होता। जैसे आप ट्रोपोलाइट की Whipping Cream को रखते हैं फ्रीज़र में, वैसे ही ट्रफलाइट को भी रखना पड़ता है। और ये गनाश 24 घंटे पहले तैयार होता है तो इतना परफेक्ट बनता है। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से मैं ट्रफल केक बना रही हूँ। ट्रफल केक बनाने में थोड़ी दिक्कत आती है, लेकिन आप इस गनाश के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से ट्रफल केक बना सकते हैं। हाँ, जैसे आप अमूल फ्रेश क्रीम में मौसम के हिसाब से कम या ज़्यादा चॉकलेट ऐड करते हैं, उसी तरीके से आपको इसमें भी कम या ज़्यादा चॉकलेट यूज़ करना पड़ता है। लेकिन आप जब एक बार इससे काम करना शुरू करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही आसान होगा यूज़ करना। तो पक्का जाइए और अपने केक को क्लासी बनाने के लिए, एकदम सुपर टेस्टी बनाने के लिए इस गनाश की रेसिपी को देखिएगा कि कैसे मैं ट्रफलाइट से गनाश तैयार करती हूँ और कैसे उसे यूज़ करते हैं, वो तो मैं यहाँ भी दिखा रही हूँ। और आगे जो वीडियो मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रही हूँ उसमें भी है डिटेल वीडियो, तो आप उसको देखकर सीखिए और अपने केक को बहुत ही लाजवाब बनाइए।
दोनों स्पंज के मैंने दो दो लेयर काटे थे, यानी कि ये टोटल चार लेयर हो चुका है और चारों लेयर पे मैंने गनाश लगा दिया अच्छी तरीके से। बीच में चोको चिप्स भी मैंने डाल दिया है और यहाँ आप देख रहे होंगे कि कुछ ज़्यादा ही शाइन आपको दिख रहा है। ये पैलेट नाइफ जो है मेरा वो गर्म पानी में डिप था और इसे मैंने इस तरीके से इसके ऊपर लगाया ताकि ये अच्छी तरीके से स्मूथ हो जाए और मेरा केक जो है वो परफेक्ट बने। कभी भी इस तरीके के केक को बनाएं तो गर्म पानी में पैलेट नाइफ को ज़रूर डिप कीजिएगा। अब इसको मैं केक बोर्ड पे रख लेती हूँ। इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से आप ट्रफल केक बना सकते हैं। आप फ्लाइंग केक की रेसिपी भी चाहते हैं तो वो जल्द ही मैं लेकर आने वाली हूँ और कुछ भी नहीं है एक्स्ट्रा। आपको अगर चॉकलेट गनाश तैयार करना आ गया तो आप फ्लाइंग केक भी आसानी से बना सकते हैं। तो आ, मेरी वीडियो को देखते रहिए, वीडियो पसंद आती है तो लाइक और subscribe ज़रूर कीजिएगा। ये मेरा केक एक घंटे के लिए फ्रिज में गया था और अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। उसके बाद मैं इस पर फाइनल आइसिंग कर रही हूँ और वनीला आइसिंग चाहिए था क्योंकि केक के ऊपर जो डिज़ाइन था वो क्रीम का था, तो इसके ऊपर वनीला आइसिंग मैं कर रही हूँ। इस तरीके से मैंने पैलेट नाइफ़ की सहायता से और स्क्रैपर की सहायता से इसकी स्मूथ आइसिंग कर ली है। ऊपर से भी इसे अच्छी तरीके से स्मूथ कर लेंगे। ये देखिए कितना शार्प एज आ गया है। वो टेक्निक होती है जो कि आपको करते करते आपका भी इस तरीके का शार्प एज आने लगेगा अगर आप बिगनर्स हैं तो। यहाँ पे मैं ग्रीन कलर ऐड कर रही हूँ क्रीम में क्योंकि डिज़ाइन जो है वो ग्रीन कलर से है और जो हमने बना के रखा है sugar candy lollipop वो भी ग्रीन है, तो वाइट और ग्रीन का कॉम्बिनेशन है इसमें। यहाँ पे मैं टूथपिक से निशान बना रही हूँ। जिस जगह पे मुझे ग्रीन कलर लगाना है उसी जगह पे मैं निशान बना ले रही हूँ ताकि मैं यहाँ इस तरीके से क्रीम लगा सकूँ और उससे मैं स्क्रैपर की सहायता से स्मूथ करूँगी। मैंने ज़्यादा क्रीम लगाया है लेकिन स्क्रैपर की सहायता से इस तरीके से मैं क्रीम निकालती जाऊँगी, बस एक पतला लेयर इसके ऊपर रहेगा। इसी तरीके से मैं दूसरे साइड में जो मैंने निशान बना के रखा है वहाँ भी क्रीम लगाऊंगी और उसको भी स्मूथ करूंगी। अगर ज़्यादा अच्छा फिनिशिंग चाहिए तो बीच-बीच में आप स्क्रैपर को पानी से धो लें और उसके बाद इस तरीके से करेंगे तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी। दूसरी साइड में भी मैंने पूरा कर दिया है और आप देख सकते हैं क्रीम बहुत ही कम है क्योंकि मैंने स्क्रैपर की सहायता से अधिकतर क्रीम को निकाल दिया है। यहाँ स्प्रिंकल्स को मैं इसके कॉर्नर में लगाऊंगी ताकि ये देखने में काफ़ी अच्छा लगे। ये देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे स्प्रिंकल को इस तरीके से एक एक करके लगा दिया है। काफ़ी लंबा हो जाता अगर मैं वो चीज़ दिखाती तो, इसलिए मैंने लगाने के बाद आपको दिखाया है। और यहाँ पे लगेगा फादर्स डे का टॉपर और साथ ही मैंने यहाँ पे sugar candy lollipop भी लगा दी है। इसमें मैंने पूरी तरीके से कैस्टर शुगर का यूज़ किया है। अगर आपके पास ऐसा ऑर्डर आ जाए तो आप भी मेरी तरह बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने पूरा डेकोरेशन कर दिया है। आपको ये केक कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आई है और अभी तक आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं, इसका मतलब कि आपको वीडियो पसंद आ रही है, तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। और चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe भी कर दीजिए। ये साढ़े सात सौ ग्राम का केक था और ये रहा केक का फाइनल लुक। कितना खूबसूरत लग रहा है, कलर कॉम्बिनेशन और मैक्रोन्स भी बिल्कुल रियल लग रहे हैं। कितना परफेक्ट केक बना है। तो चलिए जिसके लिए केक बना है उसकी मुंह से ही कुछ सुन लीजिए आप।
Happy Father's Day.
वीडियो काफ़ी लेट आ रही है क्योंकि ये हैप्पी फादर्स डे का केक था, लेकिन आपको सीखने के लिए इस वीडियो में बहुत कुछ था।